Good morning friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने INCOME-TAX के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं केस आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ उस केस का नाम है GLORY LIFESCIENCES PVT. LTD versus ACCOMPTANT. COMMISSIONER OF INCOME-TAX. ये मैटर दिल्ली ITAT की C BENCH ने डिसाइड किया। मैटर 87 ITR TRIBUNAL page number 48 पे रिपोर्ट हुआ और डिसीज़न 6 अप्रैल 2021 का है। फ्रेंड्स, ये जो केस है वो सेक्शन 271 सबसेक्शन 1 क्लॉज सी का आ, मैटर है। इस केस में एओ साहब ने जब पेनल्टी इनिशिएट की और जो नोटिस इशू किया उसके अंदर जो स्टैंडर्ड लाइन लिखी होती है नोटिस के ऊपर कि penalty notice for penalty for furnishing inaccurate particulars oblique penalty for concealment of income. कहने का तात्पर्य ये है कि जब डिपार्टमेंट पेनल्टी इनिशिएट करता है सेक्शन दो दो सौ इकहत्तर sub section one clause C की, तो मैक्सिमम नोटिस के अंदर एओ इतनी भी पेन नहीं लेते कि Assessee को ये बता दें कि उसने किस जुर्म की उसके ऊपर पेनल्टी लगने जा रही है, जिसके लिए Assessee को सज़ा मिलने जा रही है। क्या उसने इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स फर्निश किए हैं या कंसीलमेंट ऑफ इनकम की है, कम से कम या उसने दोनों किया है, तो Assessee को ये बताना ज़रूरी है डिपार्टमेंट का कि आपको किस बात की सज़ा मिल रही है। ये बहुत सारे केसेस में पहले भी डिसाइड हो चुका है और ये लेटेस्ट जजमेंट दिल्ली ATIT का है, जहाँ पे दिल्ली ITAT ने कैटेगोरिकली ये बात आ, कही है कि जहाँ पे डिपार्टमेंट अपने नोटिस में इस बात को स्पेसिफाई नहीं करता कि ये डिपार्टमेंट ने पेनल्टी किस लिए इनिशिएट की है, penalty for <clears throat> concealment of income और penalty for furnishing inaccurate particulars, और जहाँ पे ये मेंशन नहीं किया गया है और जिन भी मामलों में डिपार्टमेंट ने पेनल्टी इम्पोज कर दी है वहाँ पे जो है डिपार्टमेंट पेनल्टी जो लगाई है डिपार्टमेंट ने वो पेनल्टी जो है वो सस्टेन नहीं करेगी। तो इस केस में भी आ, दिल्ली ITAT ने ये कहा कि एओ साहब ने ये नहीं बताया कि Assessee ने इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स फर्निश किए हैं या कंसीलमेंट ऑफ इनकम की है। जब Assessee को ये पता ही नहीं कि उसका जुर्म क्या है तो उसको उसकी सज़ा कैसे दोगे? कम से कम डिपार्टमेंट का ये फ़र्ज़ है, एटलीस्ट ये ज़िम्मेदारी है कि उनको ये बताएँ कि सेक्शन के किस लिम्ब के अंदर Assessee के ऊपर जो है वो मुकदमा चलाया जा रहा है। Assessee को आप गेस करने के लिए नहीं छोड़ सकते कि वो अपना जवाब कैसे देगा जब तक उसके ऊपर उसका एलिगेशन ही क्लियर नहीं होगा कि आपको आ, हम किस मैटर में एलेज कर रहे हैं। जब तक Assessee के लिए उसका जवाब देना भी संभव नहीं हो पाएगा आ, कि उसको किस मैटर पे जवाब देना है। तो एटलीस्ट वो सारे नोटिसेस इस डिसीज़न के बाद जो हैं वो सारे ऑर्डर जो हैं इस डिसीज़न के बाद बेकार हो जाते हैं जहाँ पे डिपार्टमेंट ने पेनल्टी इम्पोज की है और जहाँ पे उसने अपने नोटिस में ये स्पेसिफाई नहीं किया कि डिपार्टमेंट किस लिम्ब के अंदर जो है आ, वो Assessee के ऊपर पेनल्टी लगाने जा रहा है। फ्रेंड्स, डिपार्टमेंट जब भी असेसमेंट ऑर्डर पास करता है तो पेनल्टी का जो नोटिस है वो इशू कर दिया जाता है एज ए रिचुअल, जैसे कोई ये एक रीति रिवाज हो। कम से कम डिपार्टमेंट ये भी नहीं देखता कि जहाँ पे एस्टिमेशन पर कोई एडिशन की गई है वहाँ पे पेनल्टी जो है वो Assessee पर नहीं लगाई जानी चाहिए। जहाँ पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है किसी बात पे वहाँ पे पेनल्टी नहीं लगाई जानी चाहिए। जहाँ पर Assessee ने ए मेथड लिया और डिपार्टमेंट ने बी मेथड माना और दोनों ही मेथड जो है वो मान्य हैं, और ऐसे केसेस ऐसे केसेस में भी पेनल्टी जो है वो सस्टेन नहीं करती। और जहाँ पे डीम्ड इनकम के बेसिस पे सपोज़ करो कि Assessee ने अपनी रिटर्न फाइल करी, उसके अंदर Assessee ने फेयर मार्केट वैल्यू जो है वो नहीं ली, एक्चुअल सेल कंसिडरेशन ली, लेकिन बाद में डिपार्टमेंट ने सेक्शन 50 सी के अंदर उसका एडिशन कर दिया, उन केसेस के अंदर भी Assessee के ऊपर पेनल्टी नहीं लगनी चाहिए। तो ये जो डिसीज़न है ये एक बहुत ही यूज़फुल डिसीज़न है, क्योंकि ये डिसीज़न जो है वो इस बात को कहता है कि जब कभी भी डिपार्टमेंट नोटिस इशू करता है तो एटलीस्ट नोटिस इशू करते वक्त नोटिस इशू करने की मर्यादा को ध्यान में रखा जाना चाहिए और खाली for the sake of imposing the penalty, penalty notices should not be issued and it should not be treated as a ritual to just initiate the penalty and impose the penalty after that. So this is a very important judgment where the uh, penalty notice has been initiated very casually and all those penalty orders will be quashed uh, after this order. Uh, uh, because this is a uh, Delhi ITAT decision, so this decision will be uh, very helpful in dealing the uh, penalty orders in the case of Delhi, where the notice is very vague and notice is not clear uh, that for which for which matter the penalty has been issued by the has been initiated by the income tax department. Once again friends, I am repeating the name of the case. The name of the case is Glory LifeSciences Private Limited versus Assistant Commissioner of Income Tax, and this case has been reported in 87 ITR Tribunal page number 48, and this case has been decided in uh, decided on April 6, uh, 2021. Thank you friends. Thank you.